स्वागत है आपका Sports Hour पर, मेरा नाम है आकाश और बात करेंगे टीम इंडिया की और हमारे जो होम fixtures हैं जो लाइंड अप हैं इस एफटीपी में। अब देखिए बड़े इंटरेस्टिंग सा फैक्ट एक सामने आया है। अभी हमें पता है कि भाई जो आपके अब होम मैचेस होंगे, होम fixtures होंगे इस आने वाले साइकिल में, उसके ब्रॉडकास्टिंग राइट्स वहां पर आप कह सकते हैं कि वो असाइन किए जाने हैं, जो वो दिए जाएंगे। देखते हैं कौन उन राइट्स को एक्वायर करता है। और जो माना जा रहा है कि भाई इस बार सभी रिकॉर्ड्स टूट सकते हैं। बैक इन 2018 हमने देखा था कि भाई 6000 करोड़ से ज्यादा के वहां पर जो राइट्स थे, टेलीविजन राइट्स वहां पर एक्वायर किए गए थे। और इस बार भी आप होप कर रहे हो कि भाई इस बार बैरियर्स टूट जाएंगे। उसके पीछे एक बड़ी वजह सामने आई है कि भाई जो आपकी अब एफटीपी या आपके जो fixtures लाइंड अप हैं, जैसे कि आप पीछे तीन दिग्गजों को देख रहे हैं, Rohit Sharma, Pat Cummins, Ben Stokes. भाई जनरली आप बात करते हो रेड बॉल क्रिकेट में तो इन्हीं का दबदबा है। इंडिया वर्सेस Australia देख लीजिए आप, बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी हो, इंडिया वर्सेस England एक अलग ही रोमांच होता है इस सीरीज में, चाहे वो इंडिया में हो चाहे वो England में हो। या आप देखते हैं कि भाई एशेज तो एक नेक्स्ट लेवल है, लेकिन यहां कंसर्न्ड है कि इंडिया Australia और इंडिया England जितने भी ये मुकाबले होंगे, ज्यादा से ज्यादा जो मुकाबले इन, इन टीमों के बीच खेले जाएंगे भाई वो तो किसी के भी आई बॉल्स कैच करेगा। बहुत ज्यादा रेवेन्यू जनरेट करने का आप कह सकते हैं, आप उम्मीद रखते हैं, जो कि एक बहुत बड़ी पॉसिबिलिटी भी होती है। अब आपको एक बड़ा फैक्ट बता देते हैं कि भाई जो लाइंड अप है हमारे लिए मुकाबले, 88 गेम्स, 88 होम गेम्स जो हमारे होम ब्रॉडकास्टर्स के लिए लाइंड अप होंगे, उसमें से 39, ऑलमोस्ट 45% इन्हीं टीमों के भी, मतलब इंडिया Australia और इंडिया England के वहां पर मुकाबले हैं। टेस्ट सीरीज हो, ओडीआईज हो, टी ट्वेंटीज हो, तो भाई आप कह सकते हैं ये एफटीपी तो धमाकेदार होगी। और जो भी ये होम ब्रॉडकास्टर्स, मतलब जो हमारे होम मैचेस ब्रॉडकास्टिंग राइट्स उसके जीतेगा भाई उसकी तो चांदी होने वाली है। और इस पर आप कह सकते हो उसके लिए भारी भरकम आपको अपनी जेब ढीली भी करनी पड़ेगी, भारी भरकम प्राइस भी पे करना पड़ेगा। It is expected कि भाई 8 से दस हजार करोड़ इस बार आपको वहां पर खर्च करने पड़ सकते हैं। लेकिन आप कह सकते हैं कि भाई रिटर्न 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 ऑन इन्वेस्टमेंट भी आपका जबरदस्त होने वाला है, क्योंकि 88 में से 39, उनतालीस मुकाबले इंडिया Australia, इंडिया England होंगे वहां पर हमारे जो होम fixtures होंगे। मैं आपको सभी चीजें, सारी डिटेल्स बताऊंगा जो एज पर द रिपोर्ट, जो क्रिकबज की रिपोर्ट है उसके अकॉर्डिंग मैं आपको कोट करके बता देता हूं। According to the details outlined in the invitation to tender, ITT document जिसे कहा जाता है, the broadcast cycle is structured with a front and back loaded approach. The cycle commences with 8 matches against Australia. अब आपको पता है इसी वजह से डिले कर रहा था बीसीसीआई कि आप एक, आप ऐसे जैसे कहते हैं ना मेकशिफ्ट अरेंजमेंट्स ना करें, आप एक साथ वेट करके आपने समय लिया और जब आपको दिख रहा है कि भाई आप Australia 3 ओडीआई मुकाबले खेलेगा, जल्द ही ये ब्रॉडकास्टिंग राइट्स आप कह सकते हैं वो साइन कर दिए जाएंगे। तीन ओडीआई मुकाबले आपके वर्ल्ड कप से पहले और पांच टी ट्वेंटीज, तो भाई आठ आप कह सकते हैं ऐसे मुकाबले इंडिया ऑस्ट्रेलिया हमेशा आप कह सकते हैं व्यूअरशिप बड़ी जबरदस्त आती है, तो ये बहुत ज्यादा आप कह सकते हैं लुक्रेटिव होगा। जो भी भाई वहां पर आप कह सकते हैं सीक कर रहा होगा, the broadcaster seeking to acquire the media rights for India's bilateral matches will find encouragement in the fact कि भाई इंडिया England और इंडिया ऑस्ट्रेलिया के इतने जबरदस्त मुकाबले हैं। सारी साइकिल पे बात भी करेंगे किस तरीके से मुकाबले हैं। अब जैसे कि हम बात कर रहे हैं कि भाई इस बार रिकॉर्ड तोड़ वहां पर बिड लगाई जा सकती है, रिकॉर्ड तोड़ डील या एक्वायर वहां पर राइट्स अगर आपने करने हैं जो इंडिया के आप कह सकते हैं होम ब्रॉडकास्ट साइकिल जो है होम गेम्स के लिए, वो हम देख लेते हैं कि किस तरीके के मुकाबले वहां पर हैं, जिसके लिए आपको आठ हजार से लेकर दस हजार करोड़ रुपए तक खर्चने पड़ सकते हैं। आईपीएल भी आपने देखा सारे बैरियर्स तोड़ दिए भाई, अड़तालीस हजार करोड़ से ज्यादा, करीबन पचास हजार करोड़ के तो आपके मीडिया राइट्स वहां पर थे, वो भी एक्स्ट्राऑर्डिनरी नंबर्स थे। तो अब आप मान रहे हैं कि भाई इंडिया, आपको पता है India is the power house, India ही आप कह सकते हैं कि भाई डोमिनेट करता है। व्यूअरशिप की आप बात कर लीजिए, रेवेन्यू जनरेशन की आप बात कर लीजिए, क्रिकेट में उस लेवल पे तो इंडिया के कोई भी आसपास नहीं आता कि आप रेवेन्यू जनरेशन के बारे में जब आप बात करते हो। होम गेम्स जो है हमारे इस ब्रॉडकास्ट साइकिल में आप बात कर लेते हैं, ओडीआईज हैं तीन ऑस्ट्रेलिया, पांच टी ट्वेंटीज हैं, फिर आपको तीन टी ट्वेंटी इंटरनेशनल अफगानिस्तान खेलने हैं, पांच टेस्ट मुकाबले जो इस डब्ल्यूटीसी साइकिल में हमारे होम fixtures सबसे बड़े मुकाबले होंगे, पांच टेस्ट की सीरीज अगले साल आपकी जैन से मार्च है, फिर आपको सितंबर अक्टूबर चौबीस दो टेस्ट तीन टी ट्वेंटी मुकाबले बांग्लादेश के वर्सेज हैं। लेकिन अगर हम बात कर रहे हैं केवल, मैं आपको बताऊं, फिर तीन टेस्ट मुकाबले न्यूजीलैंड के वर्सेज हैं। लेकिन मैं England England के बात बता देता हूं पहले आपको कि England और Australia के किस तरीके से fixtures लाइंड अप हैं। जो हमने कहा कि भाई पैंतालीस परसेंट मुकाबले आपने यही कोशिश करी है कि इंडिया Australia इंडिया England हो तो ज्यादा रेवेन्यू वहां पर जनरेट होगी। और आप देखते हैं कि भाई ज्यादातर इन टीमों के मुकाबले तो लोग कभी भी मिस नहीं करना चाहेंगे अगर आपको वो बायलेटरल्स में इंटरेस्ट क्रिएट करना है, क्योंकि अब हम देख रहे हैं कि यार ओडीआई से लोगों का थोड़ा सा आप कह सकते हैं मन हट रहा है, टी ट्वेंटी की तरफ ज्यादा इंक्लाइंड है। लेकिन अगर आपको रेड बॉल क्रिकेट इंटरेस्टिंग बनानी है, फिफ्टी ओवर क्रिकेट इंटरेस्टिंग बनानी है, तो उसमें ये टॉप टीम्स कंपीट करेंगी, तो जरूर आप वो जिसे कह सकते हैं ना वो एक्साइटमेंट बरकरार रखेंगे, वो हाइप बरकरार रखेंगे। तो वही है कि भाई पांच टेस्ट मुकाबले England से हो ही गए, मतलब अगले अगले साल जनवरी मार्च तक हैं ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में। और फिर आपने देखा कि भाई England के वर्सेस पांच ओडीआई पांच टी ट्वेंटी इंटरनेशनल है, जनवरी से पच्चीस जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव में, जनवरी फरवरी में मुकाबले होंगे, तीन ओडीआई और पांच टी ट्वेंटी इंटरनेशनल्स। और फिर आपके हैं जी, अगर हम बात करें आप Australia से पांच टेस्ट मुकाबले हमारे दो हज़ार सत्ताईस साइकिल में भी हैं, तो आप जब आखिर में जा रहे हो तो दो हज़ार सत्ताईस साइकिल में फाइव टेस्ट मैचेस हैं, क्योंकि इस बार जब हम दौरा करेंगे वो हमें Australia जाना पड़ेगा इस डब्ल्यूटीसी साइकिल में जो दो हज़ार तेईस से दो हज़ार पच्चीस में है। लेकिन हम दो हज़ार सत्ताईस की साइकिल में भी हम बात कर रहे हैं कि भाई तीन ओडीआई पांच टी ट्वेंटी I मुकाबले वहां पर खेले जाएंगे।
2027 में, और England के वर्सेस पांच टेस्ट मुकाबले जो आप इस आप कह सकते हैं कि इस साइकिल के स्टार्ट में खेल रहे होगे 2024 में, 2028 में जनवरी से दो, दो हज़ार, जनवरी 2028 में तब England दोबारा पांच टेस्ट मैचेस के लिए आएगा। तो भाई आप कह रहे हो कि देखिए कितना पैक्ड है वहां पर लाइनअप। जनवरी 2027 में Australia से पांच टेस्ट मैचेस हैं, जनवरी 2028 में England से पांच टेस्ट मैचेस हैं, और इस साल के मतलब 2024 की पहली साइकिल में हम देख रहे हैं जनवरी में दोबारा England से आपके पांच टेस्ट मुकाबले हैं। तो आप कह सकते हैं कि भाई इस बार ये जो ब्रॉडकास्टिंग के लिए आपको ये पैसे खर्चने पड़ेंगे वो इस बार बम्पर, देखिए रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट भी उतना ही होगा क्योंकि इतनी धमाकेदार सीरीज होंगी, आपको पता है रेवेन्यू बहुत ज्यादा जनरेट की जाएगी। तो इस हिसाब से वहां पर लाइनअप की गई है कि भाई जो ब्रॉडकास्टिंग राइट सीख कर रहे हैं वो भाई दो दूसरी बार जैसे कहें डुअल थॉट्स उनके दिमाग में ना हो, वो सोचेंगे यार इंडिया Australia सीरीज है, इंडिया Australia पांच test match, India England पांच टेस्ट मैच दो बार, मतलब दस टेस्ट मैचेस एक साइकिल में, इससे प्रॉफिटेबल कुछ नहीं हो सकता, हम हजारों करोड़ रुपए वहां पर देने के लिए तैयार हैं। तो इस तरीके का लाइनअप वहां पर सामने आया है और भाई मजा आने वाला है डेफिनेटली। अगर आपने बायलेटरल सीरीज को, बायलेटरल सीरीज हो गई, टेस्ट क्रिकेट को अगर आपने रिवाइव करना है तो भाई इन तीनों धुरंधर की हम बात कर लीजिए, या आगे कोई भी इनके आगे मतलब आप कह सकते हैं ना कोई रिप्लेस करेगा, लेकिन इंडिया Australia England ये तो भाई मानना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि these are the three power house in international cricket, और जितनी क्रिकेट इनकी होगी भाई मजा आने वाला है इस वाली डब्ल्यू आप कह सकते हैं एफटीपी में 2023 से 2028 88 गेम्स होने हैं, उनतालीस उसमें से इंडिया Australia या इंडिया England है, जबरदस्त ये मुकाबले होंगे। फिलहाल मैं लेता हूं इजाजत, जय हिंद जय भारत।